हेलो शोलेंस, आज के इस lecture में हम लग quadratic equation का example करेंगे और एक concept देखेंगे एक example किसमें देखेंगे, question देखेंगे, let alpha, beta are the root of x square plus 3x plus 7 is equal to 0 then find x raise to 4 plus 7x cube plus 2x square plus 7x plus 9 at x is equal to alpha तो पहले हम लोगो जो x square plus 3x plus 7 is equal to 0 है, इसका root क्या है alpha और beta है तो मैं talking it around, हमको at x is equal to alpha दिया है, तो मैं क्या करूंगा, alpha में लिखूंगा, alpha square plus 3 alpha plus 7 is equal to 0 अलफा में लिख नाब में को, उसके बाद यह एक equation है, एक polynomial है this is your polynomial, तो polynomial equation को, हम लोग linear, linear form में convert कर सकते हैं, तो पहले हमें इसको यह पोरिणामी है, इसको मैं alpha में लिख लेख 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 अब आप लोग नहीं concept पता है, ठीक है alpha raise to 4 plus 7 alpha cube plus 12 alpha square plus 7 alpha plus 9, एक है this is your dividend, एक है, dividend को, एक है में लिख से मुंटिप्ला गिया, एक है, alpha square divided गिया, एक है तो, अब इसको divide को सा करना है, यह हम लोग को आना चाहिए ठीक है, यह हम लोग ने basic पड़ा था, 10th, 9th, standard का हम लोग ने पड़ा था एक shortcut तरीका भी यह करनेगा पर उसमें माल में mistake होने का chances नहीं तो वह करने से अच्छा यह वाला करो, इसमें mistake chances ना के वाला करो ठीक है, में mistake होने का chances नहीं तो, यह क्या मेरा alpha square है, ठीक है, alpha square है तो मैं क्या मैं इससे multiply करोंगा तो alpha raise to 4 आएगा alpha square, ठीक है, तो मैं यह लिखता हूँ alpha raise to 4 plus 3 alpha cube plus 7 alpha square, ठीक है, ठीक है, तो minus किया ठीक है, तो 4, ठीक है, अब यहां पर 4 alpha cube है, ठीक है, यह 4 alpha cube है, यहां पर x square है तो किससे multiply, यह, जो x square है, हमें किससे multiply करोंगा, तो 4 x cube आएगा, यहां पर, plus 4 x आएगा, ठीक है 4 alpha, यह मेरे cancel होगा, ठीक है, अब यहां पर, मेरे क्या एगा, 5, 2, 7, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अब यह, यह मेरा alpha square है, और यहां पर 7 alpha square है, तो में किससे में multiply करोंगा, तो मुझे minus 7 alpha square मेरेगा, तो हम लोग minus 7 से multiply करोंगा, alpha square multiply by 7, 7 alpha square आएगा, ठीक है, सब्सक्राइड़, यहां पर complete है, ठीक है, तो remainder क्या है, remainder मुझे तो अगर यह वाला फॉर्म को मुझे इसमें रिप्रेजेंट करना है तो मैं क्या दिखूंगा अब यह मुझे एक equation formula अब यह मुझे क्या करना है अब इसको solve करना है तो अगर मैं इसको solve करूंगा अब यहां पर देखो यह alpha square plus 3 alpha plus 7 यह वाला जो dumb है यह 0 है तो 0 हो जागा है तो 0 मत्या जागा है जागा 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 तो बचेगा किना 58 तो 58 is your answer अब इसमें देखो दूसरे में करेंगा इसमें में क्या कर सकता हूं अब देखो यह में equation किसमें में क्या कर सकता हूं x square plus 3 alpha plus 7 इसमें देखो denominator में 3 alpha plus 7 है वो मेरा यह वाला term है तो में क्या करूंगा और numerator में क्या था में 2 में common लेता हूं तो x square plus 7 हो जाना है और नीचे 3 alpha plus 7 तो यहां से मुझे क्या मिलेगा 2 alpha plus 7 2 alpha plus 7 alpha square plus 7 is equal to minus is equal to 0 टिक है minus 3 alpha टिक है और यह minus alpha square टिक है यहां से देखो यह alpha और यह alpha cancel हुआ तो minus 3 by alpha टिक है अभी तो 3 by alpha है टिक है तो इसका कोई मतलब नहीं है तो यह काम हमल कर सकते हैं तो multiply the numerator with beta and divide by beta टिक है तो क्या होगा alpha beta हो जाएगा अब यह देखो alpha into beta alpha by alpha into beta that is product of the root is nothing but c by a टिक है तो c by यह होता है तो c क्या मुझे? c मेरा 7 है टिक है तो यहां से मैं 3 by beta by 7 ऐसा लेकि सकता हूँ टिक है तो मेरा तो vatrito is जाएग पनीadenर्णीजर्णीजर्णीजर्स तो डिक व्कराइगा टिक है तो यह भीक्स के ढूड़ी इसको Auth1 यह मेरा क्या है तो यह मुझे अम्ये मिला तो यह beta के form में मिला इसको मैं गामा गोल जाता हूँ गाma गामा इस इकटो, तो यह भी गामा होगे है, ठीक है, अभी मैं इसको इसको मैं डेल्टा लेता हूँ, डेल्टा, तो डेल्टा is equal to 2, डेल्टा स्वार, plus 14, upon 3, डेल्टा प्लस 7, देखो यह वाल एक्वेशन, मैं सीव अलपा है, बस इसके जब बेल्टा है, तो मैं क्या करूं बाइ 7 और इसको मैं अलपा गड़ देता हूँ, ठीक है, सिमिलर्वी आप बोल सकते हैं, सिमिलर्वी, तो डेल्टा कितना हुआ, बाइ 7 और अलपा, ओके, अब इसका quadratic equation पुछाँ मैं करते हैं, ठीक है, तो quadratic equation के अधा, अलपा प्लस बेटा होता है, ठीक है, तो sum of the product, sum of the product is nothing but, अलपा प्लस बेटा, ठीक है, तो अलपा प्लस बेटा के अधा मुझे है, हम लोग क्या करते हैं, ये, अलपा प्लस बेटा मंदब, 3 बाइ 7, अलपा प्लस 3 बाइ 7 गेटा, ठीक है, ठीक है, तो इस में से, मैं अगर, इस बाइ 7, okay, कमन लेता हूं, फिर अलपा प्लस बेटा, ठीक है, अलपा प्लस बेटा इस नतिक हैं बद, सम अब अप्ड रूट, sum of the root is nothing but b by a, minus b by a, minus b by a, ये का value 1 ने, it is nothing but minus 9 by 7, तो मुझे sum of the root क्यों मिला, minus 9 by 7, अब मुझे product निकाल ला है, प्रोडेट के लिए क्या मिलाओं, प्रोडेट के लिए nothing alpha into beta कर जा है, तो 3 by 7 alpha into 3 by 7 beta, तो यहाँ से मिलाओं क्या करों, 9 by 49, तो alpha into beta, alpha into beta is nothing but c by a, ये का value 1 है, तो 7 समें जा 49, कुर 9 by 7 number. जी तो 9 by 7 निकाल, से के लिए III जा कम Misaac, और सीनखे 4 ने, प्रोडेट मेलाओं क्यों हो ना ने, आद करें को तो 9 by 7 निकाल, सीकें, इसमें लोगा, इसमें अमनों ने मुछ गलती किया है, इसमें मालमा, यह 2 है ना, यह 2 तो अमनों ने लिखा ही नहीं, तो 2 multiply भाए, ठीक है, यहां पे 2 आएगा, ठीक है, तो यह क्या होगा, यह 6 हो जाएगा, यहां पे 6 हो जाएगा, ठीक है, यहां पे 6 आएगा, 6, यहां पे 13 है, यहां पे 6 हो जाएगा, यहां पे 6 हो जाएगा, ठीक है, तो 36, 36 by 49, ठीक है, कितना है, 36 by 7, ठीक है, sum of the root, अभी मुझे sum of the root की मिलिए और मुझे product of the root दोनों मिलिए, sum of the root और product of the root is 36 by 7, अभी, इसको मैं को quadratic form में लिखना है, quadratic form में मतला है, x square, plus, क्या है, 7x square, plus 18x, okay, plus 36 is equal to what, 0, so this is your quadratic equation, यही हम लोगो find out करने के लिखना है, this is just quadratic equation, अभी, हम लोगो आगे का एक example sort करने वाले है, तो, let ax square, plus bx, plus c, has root alpha and beta, and define sn, define sn is equal to alpha raised to 1, plus beta raised to 1, and c is not equal to 0, okay, अभी, इस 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 में एक root, समझे लोगो, let alpha with the root, हम लोगो क्या करतें के लिए, now, as one of the root is alpha, तो, यह काम करते है, and define sn, sn क्या मेरा है, series है, sn alpha raised to 1, and beta raised to 1, समझ लो, मैंने n का value अगर 0 लिया, ठीक है, अगर 0 लेते हैं, तो, s0 alpha raised to 0, plus beta raised to 0, ठीक है, 1 plus 1, it is 2, तो, s0 मेरे को 2 बात है, ठीक है, अभी लिए, मैंने समझ लोगो, s1 ले रहा हूं, s1 मतलब n का value 1 लेते हैं, और, n का value 1 लेते हैं, ठीक है, तो, alpha plus beta आए, alpha, next लिया, अगर, alpha square plus beta square होता है, alpha square plus beta square क्या होता है, alpha plus beta the whole square plus 2 alpha beta, ठीक है, तो, यह क्या होता है, मैं, b square by a square, okay, plus 2, c by a, ठीक है, ठीक है, और यह क्या है, इसको में by a दी सकता हूं, s1, s1 by a, अभी, यहां पर, हम लोगो क्या हो रहा है, यह, as alpha is one of the roots, तो, मैं इसको alpha में लिखता हूं, a, alpha square plus b alpha plus c is equal to 0, ठीक है, अभी यह मेरा alpha में है, equation, तो मैं काम करूगा, इसको मारे में, इसको में alpha raised to n-1 से multiply करूँगा, alpha raised to n-1 से इस equation को में लोगो multiply करेंगे, तो इसमें क्या होगा, इसको में लिखते हो, alpha square alpha raised to n-1 plus n-1 plus c alpha raised to n-1 integral to 0, अभी इसको कैसे solve करते हैं, ठीक है, अभी यह 2 और minus 1 है, ठीक है, तो इसको मैं हटाऊंगा, तो यहां क्या हो जाएगा, यहां पर क्कोन हो जाएगा, अभी यह जाएगा, अभी यह जाएगा, तो हम लोग क्या करेंगे, यहां पर n-1, ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है, अभी यहां पर देखेंगे, ठीक है, तो, यह गया, यह गया, यह ओला गया, तो बच्चा क्या, alpha raised to 1, सी alpha raised to 1, is equal to 0, ठीक है, तो यह मेरा equation 1 है, this is your equation 1, तो similarly, आप beta के लिए भी लिख सकते होगी, ठीक है, beta के form में भी equation लिख सकते हैं, ठीक है, तो अगर मैं इसको beta के form में लिख होनगा है, a, beta, n plus 1 plus, b, beta raised to n, plus c, beta raised to n minus 1, is equal to 0, equation 2, अभी हम लोग क्या करते हैं, equation 1 और equation 2 को अगर मैं आड किया, तो मुझे series में आएगा, series के form में, तो मैं अगर add करो इसको, equation 1 और equation 2 और तो a कमन लिया, alpha raised to n, plus beta raised to n, plus 1, plus d alpha raised to n, beta raised to n, plus c, minus 1, plus beta raised to n, n minus 1, is equal to 0, अभी इसको मैं, तो यह वाला जो part है न, इसको मैं series में लिखने का, तो यह वाला न, alpha raised to n, plus 1, plus beta raised to n, plus 1, इसको मैं s, n plus 1, ऐसा लिख सकता हूं, अभी इसमें देवो, यह क्या alpha raised to n, plus beta raised to n, तो इसको मैं, sn लिख सकते हैं, let's see, sn minus 1, is equal to 0, okay, so, this is your required, sn, तो, यह sn के format में, यह equation आगे, so this is, how you have to solve this equation example, okay, इसमें सिर्फ प्र calculation part, आपको समझ में आना चाहिए, okay, alpha और beta तो आपको, some of the product of the root, कैसा निकालना हो तो पत है आपको, और यह division method है, division method है, आपको समझ में लेना है, समझ ना है, एक shortcut तरीका भी है, वो मैंने इसलिए नहीं बताया है, कि वो बताऊंगा तो वो काफी, वो करोगे तो उसमें wrong होने, कभी-कभी wrong होने का चाहन्स है, student हो जोड़ सीधी mistake करतेंगे तो कोई answer बुरा wrong आएगा, इस सेच आपको सिंपल division method आपको करेंगा तो उसमें answer आपने को correct आएगा, एक है? So I hope you have understood out this example, so wait for the next video, I will upload it, और future मैं लोग live videos भी लेंगे है, live lectures, एक है? So उसके लिए आप get किजिए, I hope you have understood everything, thank you. करेंगे हैं करेंगे हैं करेंगे हैं